आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फरवरी में भीषण गर्मी के लिए आप तैयार थे कि नहीं? लेकिन अब मार्च में आप तैयार हो जाइए, क्योंकि यहाँ पे IMD ने कुछ बोला है। 122 साल में, 122 इयर्स में फरवरी सबसे गर्म महीना रहा है और आगे आने वाले समय में हमको हीट वेव्स का सामना भी कर, करना पड़ सकता है। संडे को एडिक्शन मैनेजमेंट की क्लासेस होंगी, संडे संडे ही क्लास होगी। तीन सौ रुपये का कोर्स है, बस सैटरडे तक रात बारह बजे तक आपके पास टाइम है। रिकवरी कूपन कोड यूज करिएगा। लाइव क्लासेस पर रिकॉर्डेड सेशंस आपको मिलेंगे। टेलीग्राम, टेलीग्राम जो है उसको आप ज़रूर ज्वाइन करिए। अगर मान लीजिए कि आपको ऐप पे लिंक नहीं मिल रहा है तो इस नंबर पे आप मैसेज करिए, टेलीग्राम ग्रुप के लिंक को ज्वाइन करिए, वरना क्लास मिस हो जाएगी। तीन महीने तक इसकी वैलिडिटी रहेगी और ये, अ, जिस दिन से क्लास शुरू होगी, जैसे संडे से क्लास शुरू होगी ना तो उसी दिन से ही स्टार्ट हो गया, परेशान मत होइएगा। तो फटाक से कोर्स को अवेल करें, किसी भी तरीके की लत हो हम छुड़ा देंगे। ये आप देख सकते हो 1901 में, 1901 में डेटा रिकॉर्ड करना शुरू किया। अब 123 साल में बता रहे हैं कि फरवरी सबसे ज्यादा गर्म महीना रहा है। यह बड़ी खतरनाक बात है। आपने एंसो का नाम सुना है? कल मैं एक Geography पे एक लेक्चर लूंगा, मैं एक कंसेप्ट आपको समझा दूंगा, ठीक है। आज खाली आप ला नीना अल नीना के बारे में खाली ऊपर ही ऊपर तौर से समझ लीजिए, क्योंकि लेक्चर्स लंबा होगा, कम से कम आधे घंटे का होगा, और उसमें सिर्फ मैं एंसो, ठीक है, जिसको अल नीना सदर ऑसिलेशंस भी कहते हैं, जो कि इक्वेटर पे आपको ज्यादा प्रेवलेंट मिलेंगे, ला नीना और हीट वेव्स, इन सब में क्या रिलेशन है और वो क्या छह फैक्टर है जिसकी वजह से ये सब हो रहा है, कल का इंतजार करिए, ठीक है, क्योंकि वो कम से कम आधे एक घंटे का सेशन होगा। अभी फिलहाल आप इतना समझिए कि यहां पे, अ, फरवरी ने बैंड बजा दी है, है ना। और फरवरी में आप देख सकते हैं ये 29.54, उनतीस दशमलव चार पांच चार डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर था। बाकी आप देखिए वेरिएशन है यहाँ पे। आमतौर पे इस समय जहाँ पे 25 से 26 डिग्री सेल्सियस रहता था वो इतना पहुंच गया है। दो डिग्री, डेढ़ से दो डिग्री सेल्सियस का वेरिएशन है, ठीक है। और नाइट टेम्परेचर तो ठीक है, बट फिर भी नाइट टेम्परेचर सोलह दशमलव तीन एक है, लेकिन ये डेंजरस है। अब आप ये देखिए कि अगर 2023 के भी सोलह दशमलव तीन एक की बात करें तो भी ये बड़ा खतरनाक है। 2016 में सोलह दशमलव आठ दो गया था सबसे ज्यादा, और उसके बाद अभी हमको देखने को मिल रहा है, यानी कि गर्मी भीषण पड़ने, पड़ने वाली है। अब देखिए नॉर्थ ईस्ट में सबसे ज्यादा गर्मी, नॉर्थ वेस्ट में सबसे ज्यादा, नॉर्थ वेस्ट में तो वैसे भी सबसे ज्यादा गर्मी पड़ती ही है, ये आप देख सकते हो ना, इस एरिया ने तो बैंड बजा दी है। राजस्थान, गुजरात, पिछली बार इकतीस नहीं पच्चीस मार्च को मैं गुजरात गया था और वो भयानक गर्मी थी, मुझे लग रहा था भाई कहाँ आ गए। पूरी मतलब फ्लाइट थी यहां से मेरी अहमदाबाद के लिए लखनऊ से, और वहां से मेरी ट्रेन थी सोमनाथ के लिए, तो ट्रेन ऐसे जल रही थी पूरी कि मतलब क्या हो रहा है, ये इकतीस मार्च है कि कौन सा है, ठीक है।
तो ये जो नॉर्थ वेस्ट वाला रीजन है बहुत ही ज्यादा गर्म है। फिर उसके बाद नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में भी तगड़ी गर्मी पड़ी हुई है। लेकिन आपको बता दूं कि मार्च में अभी हीट वेव का इन्होंने बोला है कि ये चलेंगी, ठीक है, मार्च में आप तैयार हो जाइए। इसमें नॉर्थ ईस्ट रीजन और ये वाला जो रीजन नहीं है, ठीक है, यहां पे इतनी हीट वेव्स का प्रकोप देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन बाकी जगह जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, सेंट्रल इंडिया हो गया, पेनिनसुलर इंडिया हो गया, वहां पे भी हमको हीट वेव्स का प्रकोप देखने को मिलेगा। चलो अच्छा, कुछ और चीजें की बात बोलते हैं। जब इनसे पूछा गया, IMD जो हेड इनसे पूछा गया कि क्या इसके पीछे क्लाइमेट चेंज जिम्मेदार है, उन्होंने कहा कि देखो ये पक्के तौर पे नहीं कह सकते, वैसे क्लाइमेट चेंज ही जिम्मेदार है। इन्होंने कहा कि अप्रैल तक, मिड अप्रैल तक सिचुएशन साफ होगी। क्यों साफ होगी? क्योंकि अभी ला नीना कंडीशन जो है वो प्रीवेल कर रही है। अब ला नीना मतलब ठंडी कंडीशन, जो आपका जो ये पैसिफिक बेल्ट है, इक्वाटोरियल पैसिफिक ओशन, ठीक है, मतलब पैसिफिक बेल्ट, वहां पे जो कंडीशन अभी ठंडी है, जो ओशन होता है ना, ओशन सरफेस होता है, वो अभी कूल डाउन है ड्यू टू, मैं फिर से बता रहा हूं इसको सब मैं कल आपको बता दूंगा, La Nina, El Nina, heat waves, southern oscillations, everything, equator, क्यों क्या इतनी गर्मी आके पड़ क्यों रही, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, एक लेक्चर में ही कल कल कवर कर दूंगा, आपको सब पता चल जाएगा, ठीक है। तो अभी ये वाली कंडीशन जो है वो प्रिवेल कर रही है। अब ये वाली कंडीशन जब गर्मी आएगी तब तक शांत हो जाएंगी और उसके बाद अल नीना आ जाएगा। अब अल नीना जो है, ला नीना मतलब इतना समझिए अभी फिलहाल, ला नीना <clears throat> मतलब होता है स्ट्रॉन्ग मानसून, यानी कि बारिश अच्छी होगी क्योंकि जो ओशन सरफेस है वो ठंडा हो जाता है, और अल नीना मतलब वीक मानसून। अब अभी ये कह रहे हैं कि अभी फिलहाल ये ये वाली ला नीना जो है कंडीशन चल रही है, लेकिन जब तक गर्मी आएगी तब तक शायद अल नीना कंडीशन हो जाए। अब अगर ऐसा होगा तो फिर हमको बारिश भी कम देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो ये थोड़ी सी डरने की बात है। हालांकि यहां पे बताया गया है कि हमने अगर एग्रीकल्चर क्षेत्र की, कृषि क्षेत्र की बात करें तो हमने पूरी तरीके से तैयारी कर ली है, कृषि क्षेत्र पे ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा और हम पूरी तरीके से तैयार है, लेकिन जो लोगों पे इंपैक्ट पड़ेगा वो वाकई डेंजरस होगा। तो फिलहाल गर्मी भयानक पड़ने वाली है, तैयार होइए, थोड़ा सा मेंटली प्रिपेयर होकर चलिए, नहीं पड़े तो बहुत अच्छी बात है, है ना। अभी हालांकि देखिए फ्लक्चुएशन हो रहा है, जैसे किसी दिन बहुत गर्म, किसी दिन ठंडा, जैसे आज थोड़ा सा ठंडा है, ठीक है, हवाएं बढ़िया चल रही हैं। अब वही है, यहीं पे इंसान बीमार पड़ता है, मैं भी थोड़ा सा बीमार हूँ, आप देख ही सकते हैं, ठीक है, मुझे कोल्ड है। तो कहने का मतलब ये है कि मेंटली थोड़ा प्रिपेयर होके ही चलिए कि गर्मी इस बार ज़्यादा पड़ेगी, प्रिकॉशंस लीजिए जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि यही आप कर ही सकते हैं और कोई चारा है नहीं। बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो ज़्यादा बाहर ना ही निकले तो अच्छा है। हमारे कोर्स को आप ज़रूर ज्वाइन करें। बाकी ये अल नीना ला नीना ये सब मैं आपको कल बताऊंगा, मज़ा आ जाएगी आपको, ये लेक्चर बिल्कुल मत छोड़ना। Thank you so much.